धनबाद जिले के अलग दिहा ओपी शेत्र के सुरंग में पूर्व में हुई दकैती कांड में पुलिस की हाथ अब तक खाली वही एक हैदर नामक अप राधी की ग्रामिनों द्वारा पिचाई के बाद पुलिस कस्टिदी में इलाज के दौरानुस की मौत हो गई वही आज गुरुबार कुमृतक हैदर के परीजनों ने प्रेस कॉन्फरेंस कर पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा कि हैदर को पुलिस ने मार दिया हम लोगों को इंसाफ चाहिए ओनलाइन कैश किये पर घटना के 25 वे दिन होने वाला है अलग दिया ओपी प्रभारी रबिंद्र कुमार शर्मा उमेश पासवान गौतम भुया बलराम भुया सुनील साथ ने मिलकर मेरे पती को दुश्मनी से मारा मेरे चोटे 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 बक्चे हैं मेरे अलावा पांच बक्चे की जीवन यापन क्यासे होगा डॉक्टर नें बताये कि हैदर को अंद्रूनी चोट लगी थी तीन बजे गिरफतार किया गया नौब जे प्रसाद क्लिनिक में भरती कराया तो पुलिस ने 6 गंटे तक वहां रखा जिससे पुलिस के ऊपर कोई संदे होता है तो पहले उपचार करवाना चाहिए था अन्य में दोशियों को कड़ी सजा नहीं मिली तो कोई दूसरा है दर बन सकता है हमारे पाथ छोटे छोटे बच्चे का पालन पोशन कैसे होगा ऐसे में न्याई की गुहार लगा रही है सर हैदर आली के मामदे में है तो हैदर आली का उसकी पत्नी मेरी बहन है वो मेरा बहन जमाई है और हम लोग इंसाफ के लिए मीडिया के सामने आए हैं और चाहते हैं कि इंसाफ मिले हम लोग का आपके दवारा आप लोग के दवारा इंसाफ मिले त्या आरोप क्या है आरोफ है, sir, कि इन लोग अला पारवाही से मारा गया है। कौन लोग अला पारवाही से? पहला है, sir, ठाना परभारी रविंदर कुमार सर्मा, तो दूसरा है, उमेश पासवान, तीसरा है, गौतम भुया, चौथा है, बल्राम भुया, और पांचमा है, असोग भुया, कौन थाना के पारवाही है, वो, अलग दिहा थाना सर्, तो आप लोग का आरोफ है, इन लोग उपर, आरोफ है कि, sir, ला पारवाही से मारा गया है, कोई मुझरिम हो या चोर हो, कुछ भी हो, sir, कोई मार के को उस अगर पकड़ा है, तो यह तो थाना के सुपूर्थ किया गया, थाना को भी हक नहीं है, परसाशन को भी हक नहीं है, कि इसको सजा दे, सजा देने का हथ हुआ इस इतने आलाई को, और बस हम लोग यह चाते है, sir, कि आप लोग को थुरू, यह पांच बच्चा है, इनको पत और हॉस्पीटल का जो टाइमिंग बता रहा है सर अलग अलग तरह का जो खबर बी आ रहा है तो आप लोग खुद भी अगर देख सकते हैं तो देख सकते हैं सर की जहरिया परसाथ किलिनिक में ले गया गया तो उसमें वहां साफ डॉक्टर बोल रहे हैं कि साड़े नौ बज किया है मैंने कि यह अब हाई ने हम लोग सोचे इसको कहीं पर रेफर करें लिकिन उस लाइक भी नहीं था और जब साड़े नो बजे दिन में जब तीन बजे भोर में इसको और इसको रखा गया अगर इनको काफी चोट लगा हो था तो पहला पहला उप्चार था कि इसको तो यह इस बीच इसको कहां रखा गया ते इसे साब पता चलता है कि इन लोग का ही हातों इनको मारने में और उन लोग का कहना है कि नहीं यह ग्रामीन वाले उने मारा है से तो ग्रामीन उता उस पर भी तो आप एक्सन लीजिए उसको भी तरिस्ट किजिए यह पांच को ज चुछ लोग जाएगा क्या उसकी मा जाएगी कहां, कलो के कोई फीर हदर अली ना बन जाए. मैं बस यही आं करते हैं, अप लोग नाले दुराइए को इंहों को इमसाफ दिलाएखे शोलाएं जसका नाम तो आपर चाहते क्या है जा जाते हैं हम लोग आदमी तो चल गया कैश नो था मेरा आदमि है छिप्लाना पिलाना हम लोग करता था अब भी महाँ है मेरा बाल बच्चा को पिए उसका बाप है अब हम लोग का सहरा कौन है हमको सिर्फ इंसाफ मिलना चाहिए आप इंसाफ किसे मांग रहे हैं जो जो मारा उसके लिए धनबाद से अजीत सिंग की स्वदेश वानी के लिए ब्यूरो रिपोर्ट आप हमारा चैनल देख रहे है कर दो